लोकसभा चुनाव में एक तरफ प्रचार युद्ध तेज है तो दूसरी तरफ दिग्गजों के नामांकन का दौर। आज भी कई हॉट सीट्स पर कई बड़े नेताओं ने अपना नॉमिनेशन फाइल कर दिया है। नई दिल्ली से BJP की उम्मीदवार Bansuri Swaraj ने अपना पर्चा भर दिया है। BJP की दिग्गज नेता स्वर्गीय सुषमा स्वराज की बेटी Bansuri Swaraj के नामांकन के दौरान केंद्रीय मंत्री Hardeep Singh Puri और BJP के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा इस दौरान मौजूद रहे और मेरे सहयोगी अंकित गुप्ता ने Bansuri Swaraj से बात की है, आइए आपको सुनाते हैं।
नई दिल्ली सीट से BJP की उम्मीदवार Bansuri Swaraj ने नामांकन दाखिल कर दिया है। बांसुरी हमारे साथ में है। बांसुरी, पहले तो बहुत बहुत शुभकामनाएं, क्योंकि यहाँ से रहे हैं, अब चुनौती और ज्यादा बढ़ गई है। मानते हैं कि अरविंद केजरीवाल के जेल में जाने से ये चुनौती और ज्यादा बढ़ गई है, क्योंकि कहा जा रहा है कि जनता सिंपैथी वोट उनकी तरफ जा रहा है, ऐसा मानते हैं? आम आदमी पार्टी लगातार यही कह रही है।
सबसे पहले तो आपकी शुभकामनाओं के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जो आप सवाल पूछ रहे हैं, देखिए दिल्ली की जनता जो है वो बहुत ही ज्यादा समझदार है। वो जानती हैं कि माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी जेल इसलिए गए हैं क्योंकि उन्होंने नौ समन्स का निरादर करा है। नौ समन्स का जब उन्होंने निरादर करा तो उन्होंने जांच एजेंसियों को विवश कर दिया कि आकर उनको अरेस्ट कर कर कस्टोडियल इंटेरोगेशन के लिए लेके जाएं। हाल ही में एक जजमेंट आई है दिल्ली हाई कोर्ट की, बहुत अहम बात है कि वो अर्जी माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी ने स्वयं लगाई थी। वो अर्जी बेल की अर्जी नहीं थी, वो अर्जी इसलिए थी कि उनकी अरेस्ट लीगल है या नहीं। इसका बहुत ज्यादा एक महत्व ये है कि अरविंद केजरीवाल जी चाहते थे कि कोर्ट एक एक सबूत को देखे और बताए कि वो सबूत ठीक है या नहीं। कोर्ट ने सारे सबूत देखे और बोले कि जी आपकी अरेस्ट बिल्कुल लीगल है। अरविंद केजरीवाल जी की, और ये कोर्ट की बात है कि उन्होंने कोर्ट का फैसला था कि माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी की व्यक्तिगत भूमिका रही है शराब घोटाले में किकबैक लेने की, इसके कारण उनकी अरेस्ट सही है, जायज है। विपक्ष की बातों में मत आइए, वो तो कभी आलू से सोना बनाना चाहते हैं, जब वो नहीं पुगता तो फिर कहते हैं माताओं और बहनों का सोना लेके दूसरों में बांट देंगे। वो तो आपकी अर्जित करी हुई, मेहनत से अर्जित करी हुई संपत्ति को लेकर रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ का तगमा लेके दूसरों में बांटना चाहते हैं। भाजपा बात करती है क्रिएशन ऑफ वेल्थ की और कांग्रेस बात करती है रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ की।
मुझे बता, आप काफी बिजी हैं, आखिरी के दो सवाल पूछ लेता हूँ। आपने जिस बात का जिक्र किया, कांग्रेस की तरफ से कहा जा रहा है कहीं मैनिफेस्टो में है ही नहीं, फिर भी जैसे झूठा प्रचार किया जा रहा है, इस तरीके की बातें कही जा रही हैं कांग्रेस की तरफ से।
अच्छा, मैनिफेस्टो में नहीं है तो फिर राहुल गांधी जी रैली में क्यों बोलते हैं? रैली में क्यों बोलते हैं? बार बार रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ की बात माननीय राहुल गांधी जी को करते हैं।
बस एक आखिरी सवाल, कहा यह भी जा रहा है आप लोग 370 की जो बात करें, 400 पार की बात कर रहे हैं, संविधान बदल दिया जाएगा। प्रधानमंत्री भी कह चुके हैं, गृहमंत्री भी कह चुके हैं, लेकिन फिर भी लगातार यही कहा जा रहा है संविधान बदलने के लिए इतनी सीटों की बात।
सरासर झूठ बोल रहा है विपक्ष। अगर आज तक किसी ने संविधान के साथ छेड़खानी करी है तो वो है कांग्रेस पार्टी। भारतीय जनता पार्टी आरक्षण में कोई संशोधन नहीं ला रही, आरक्षण बरकरार है, आरक्षण से के साथ कोई छेड़खानी नहीं हो रही है।
यहाँ तक कि बाबा भीमराव अंबेडकर के सपनों को अगर किसी ने साकार करा है तो वह भारतीय जनता पार्टी। धारा 370 बाबा साहब कभी नहीं चाहते थे, भारतीय जनता पार्टी ने उसे हटाया। यूसीसी बाबा भीमराव अंबेडकर चाहते थे, उत्तराखंड में भारतीय जनता पार्टी लेकर आई है और उसको एक्सप्लोर कर रही है मोदी जी के अगले कार्यकाल में।
ABP news आपको रखे आगे।